है पी दिवाली है पी दिवाली है लो पोके फैंस एंड वैल्किम टू पोकेमोन ओमेगा रूबी रैंडमाइज नजलोग के एपिसोड पूर के ऊपर और सबसे पहले सबको है पी दिवाली और मुझे भी आपी दिवाली विश्च कर सकते हो नीचे कमेंट सेक्शन से थोड़ यही पर इसी केव में अपने ये वीडियो एंड किया था बिशाप को पकड़के और इसके निकनेम के सजेशन मेरे पास खूब सारे धेरों सारे आय कमेंट के अंदर थैंकि सो मच एब्रिवन पर दिक्कत यह हुई कि मैंने गेम को पहले सेव कर लिया था ना पकड़ने के तो में निकनेम अभी चेंज नहीं कर सकता तो जब तक नेम चेंजर नाम का कोई बंदा नहीं दिखता था अब तक यह इतना डर क्यों रहा है रोको चेक करने दो यह पीको है क्या पीको चोड तेरी तो रुक इनने रहे चुराया नहीं रहे है जिनकी पर के लिए उदार लिया बस तरको अभी समझाता हूं फिर हमारी बैटल स्टार्ट हुई उसने अपना पोकिमोन बाहर निकाला मैंने अपना पोकिमोन बाहर निकाला और इस फाइट में मुझे पता चला कि बग टैप पोकिमोन डाक टैप के उपर ज्यादा सूपर एफेक्टिव रहते यार तो अगली बार एसी गलती नहीं कर पर चिंता की कोई बात नहीं थोड़ा से डामेज खाने के बाद मेरे काले कुट्य निकरो परोए मैं चोड समझा मैरे को उदार लिया ता रहे सची मैं तरको चाहिए तो तू ले ले उसमें मुझे कुछ डीवन पार्ट्स दिये जिसका मुझे कोई आइडिया निये कि करन क्या है जिसको पता फ्लीज कमेंट्स में थोड़ी हल्प कर देना पीको को मैंने बचा लिया था और वो टकले जो मुझे बिकारी बोल रहे थे वो अंकल जी मेरे को आ के बोले और कोई ना अंकल जी यार मैंने उनको प्यार से रिप्लाई किया उसके बाद अंकल जी वहाँ से चले गए और मेरे भी अब जाने का टाइम आ गया था तो मैं भी चल पड़ा आगे की तरफ पर फिर मुझे पता चला इदर तो जाना ही नहीं है तो पता लगा के आता हो कि अब जाना का एं तो मुझे पता चल गया था कि जाना कहां पर है यहां पर एक साइंटिस्ट खढ़ा है उससे बाते करनी है और यहां पर कुछ बखवास सी बाते हुए थी जो कि मैंने सुनाए कि तुम्हारे लास्ट वीडियो पे लाइक टार्गेट अचीव नहीं हुआ था इस वीडियो पे भी 100 लाइक का टार्गेट है देखते तुम्हारी ओडियो कर पाती है नहीं करवा दी ना बेजती हपते में एक लाइक का टार्गेट देता हो भाई वह भी अचीव नहीं कराके देते हो तुम लोग जाने हुए ताइटनिक का पोस मारने विंगल के साथ अब अच्छा लग रहा है ना लाइक कर देना फिर में जर्णी कंटिन्यू करते हुए ड्यूफर टाउन आया जहां पर मुझे ये टकले अंकल जी लेके आया थे बाइद वे बोट बहुत अच्छी चलाते इनको मैंने सी ओफ किया और जर्णी कंटिन्यू करी इस टाउन में गुमतक मैं नोटिस किया कि यहाँ पर भी एक पोकिमोन जीम है पहले मेरा प्लान था कि इस जीम को अग नेक्स्ट एपिसोड में कवर करेंगे अभी कुछ नहीं करेंगे पर फिर मेरा मन किया कि नीचे के जो लल्लू-पल्लू ट रखा था और आगे बढ़ गया फर्स्ट ट्रेनर से फाइट करने के लिए फाइट स्टार्ट हुई उसके पास एक पोकिमोन था जो कि इसने बाहर निकाला मैंने भी अपना लाल केकड़ा बाहर निकाला और लाल केकड़े ने उसको दो दिया क्योंकि वो वाटर टाइप है समझ रहा है फmosher दो दिया पहली जीत के बाद कॉंफिदेन्स तो आगे है यर क हरा सकता हूं पर डो पहले हील पटacağ पट हील करने के बाद जनकी पॉजल करते हुए मैं सेकिंट ट्रेनर से फाइट करने के लिए घया मुझे लगा इसके पास दो फोकिमोन थे पर इसके पास से बिना हिल किया चला गया इस थर्ड ट्रेनर के पास में दो पोकीमोन थे और पहला पोकीमोन जैसे इसने बाहर निकाला मैंने भी अपने ट्रस्ट वर्दी लाल केकड़े को बाहर निकाला और आप लोग मानोगे नी इस लाल केकड़े ने उस पोकीमोन को वन चॉट कर दिया नहीं बरोसा तो देख लो देखा आगली बर मेरी बाते पर बरोसा कर ले ना नेक्स्ट पोकेमोन उसने मंचलैक्स बाहर निकाला मैं अपना आल सी मर्द निकाल सकता था पर अभी नहीं यार लाल केकड़ा सबको मार रहा है तो इसको ही मारने देते और भाई फिर से वन शॉट तीनों ट्रेनेर्स को हरा देने के बाद मैं आगे की जिम की पजल सॉल करने लग गया क्योंकि जिम की पजल इंट्रेस्टिंग यार अंदरे में चलना पड़ रहा देख रहे हो कि नी एसे बैटल स्टार्ट हो गई उसने मेरे साटने कुछ बड़िया वाले पोजिस मारे और मैं अपनी किस्मत को लेगे बस रह रहा हूं क्यूंकि उसके पास छे फोकेमोन की टीब होगी और मैंने अपने फोकेमोन को हील तक मि करा उसका फॉर्स पोकेमोन था गेंगार और यह वहाई प्रॉपर कोस्ट यार इनवीजिबल हो क्या है सेट राहा का गलीच है यार गेम का फीचर नहीं है मैंने मैंने लाल केकड़ा निकाला इस उमीद में कि शायद डाक टेप अटेक से वन शोट हो जाएगा उमीद पर दुनिया का है मैं यार एक पोकेमोन किया पांच वाकी है अभी तो नेक्स उसने लार्विटार निकाला और इजी है यार इसके उपर थोड़ा सा पानी फेकूंगा और यह तो मर जाएगा ऐसा ही सोच के रेजर शेल किया मैंने उसके उपर और लाल केकड़ा चारा आ यार दो पोकेमोन को वन शोट मार चुका है लाल केकड़ा ओपी है बस ऐसी लड़ता रहे जिम के बाद साफ पानी पिलाओंगा तुझे क्योंकि तुछ वाटर टाइप है दो पोकेमोन गए चार बाकी अब लाल केकड़ा को मैं बचाना चाता था इसलिए फिर मैंने नेक्स्ट अपना काला कुत्ता को सलेक्ट किया क्योंकि बिशाप को भी यूज नहीं कर सकता है वो कुछ जाद ही अंडर लेवल है जिम के लिए और नेक्स्ट वो अरोडक्तेल को बाहर निकाल रहा था तो मैंने सुचा लाल केकड़ा निकालते पानी फेकेंगे जैसे मैने प्लान किया था उसी तरीके से मैंने एरोडक्तेल के उपर पानी वाला मूव सलेक्ट दिया उसने एंचीन पावर यूज किया और जीम लिडरे तुर नाना बाकी है भी। नेक्स्ट मैने अपना आल सी मर्द बहार निकाला, लाल केकडे को थोड़ा रेस्ट दी दिया, और जीम लिटर ने अपना पीच्छो बहार निकाला भाई, यह बेपी पोकेओं ट्रेणर है वो, भाई सची हो इसने एक बच्चा पोकेमोन बाहर निकाला है लाना ते यार इसके जीम लीटर होने पर उसके बाद उस छोड़े बच्चे के साथ वही हुआ जो एक बड़ा भाई छोड़े भाई के साथ करता है प्लीज ऐसा नहीं करना ना ये वीडियो सिफ एंटर्टेन्मेंट परपस के लिए है मैं किसी को नहीं सिखाता हूं कुछ करने के लिए अब सीरियूस होना पड़ेगा क्योंकि उसका मेन पोकेमोन ही बागी है और उसका लास्ट पोकेमोन एक करकून है जैसे तहसे में उसको कम एच्पी पे लेके आया और जिम लिडर ने अपना कखूना बचादे के लिए उसका सूपर पोशेट यूज किया है इस मेटल के ऊपर कमेंट्री नहीं हो सकती है इस पोकेमोन के साथ भी वही हुआ जो एक बड़ा भाई अपने छोड़े भाई के साथ करता है इतना इसी जिम बैटल मैंने आज तक नहीं लड़ा है और भाई जीत गया मैं जिम बैज और क्या चाहिए वह भाई दिदकार यार इस बंदे के उपर जिम लिडर होने के लिए भाई मैं पता है डर के गया था इस जिम में फाइट करने के लिए कि कि आप भाई उसके पास छे पोकेमोन की टीम होगी वह मेरे को मार सकता है और बिशाप मेरा अभी यूज करने का मन नहीं था क्योंकि वह बहुत ज्यादा अंडर लेवल है तो कमेंट से मुझे बता देना ताकि मैं on the spot वही निकनेम रख सका देट जानना चाहते हो तो अगर मेरे हर एक वीडियो के उपर 10-10,000 से उपर व्यूज आते हैं तो मैं 6 महीने के अंदर स्ट्रीम फिर से ला पाऊंगा पर आप लोग व्यूज देख सकते हो पर हजार के आसफास भी नहीं है जा जाके एक एक बंदे को reply करना बहुत hard हो जाता है और भाई बार बार एक ही चीज बोलता रहोंगा तो अच्छा नहीं लगेगा न तो बस भाई आज से शायद आप सब लोग समझ गये होंगे कि क्या issue है हो सके तो सपोर्ट करना दिवाली मनवादो मेरी भी और बस बाई बाई